अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, जैसे कि आपको पता है कि हम GC main campus BS six semester का कोर्स पढ़ें और ये जो बी एस सिक्स सेमेस्टर का कोर्स है ये एम एस सी सेकंड सेमेस्टर का भी कोर्स है और ये जो जी सी मेन कैंपस का कोर्स है ये एफिलिएटेड कॉलेजेस का भी कोर्स है, क्योंकि हम पूरी की पूरी आउटलाइन को कवर करवा रहे हैं। और हमारे पास कोर्स कौन सा है, रियल एनालिसिस टू का है। रियल एनालिसिस टू के कोर्स में हमने टॉपिक स्टार्ट किए हैं Improper Integral. इससे पहले हमने और भी बहुत से टॉपिक्स देखे हैं। उन टॉपिक्स को रीड आउट करने के लिए और समझने के लिए उन डिटेल में आप जो है वो अगर चाहते हैं कि वो सारे के सारे टॉपिक आप डिटेल में उनको समझें, उनको तैयार करें पेपर्स के लिए, तो आप playlist पर चाहें। playlist का अगर आपको आइडिया नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक पड़ा होता है, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो पूरी की पूरी आउटलाइन playlist जो ओपन हो जाएगी। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई भी लेक्चर मिस ना हो, हो उसके लिए आप बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। उसके अलावा अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब मस्ट करें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक किया करें और अपना फीडबैक मस्त दें। उसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करें, क्योंकि ये जीसी के अलावा बाकी जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं सब यूनिवर्सिटी में सेम कोर्स करवाया जा रहा है, same topic, same questions, each and everything same करवाया जाता है, ठीक है। तो आपने सब स्टूडेंट्स को शेयर करना है। तो आज की वीडियो लेक्चर में हम क्वेश्चन डिस्कस करने लिए इंटीग्रल, हमारे पास इंटीग्रल है जीरो टू वन, जिसकी हमने कन्वर्जन चेक करनी है। Integral zero to one function आपके पास क्या है, log of x into log of one plus x d x. इस फंक्शन की हमने कन्वर्जन चेक करनी है क्लोज इंटरवल जीरो वन के अकॉर्डिंग, ठीक है। यानी कि आपके पास इंटरवल क्या है, इंटीग्रल क्या है, जीरो वन है, इसके अकॉर्डिंग। आपको पता है कि जैसे कि हमने प्रीवियस क्वेश्चन में हमने एक चीज़ यूज़ की थी कि आपके पास इंटरवल है ओपन इंटरवल जीरो वन, इस ओपन इंटरवल जीरो वन में आप कोई भी पॉइंट पुट करें तो लॉग ऑफ एक्स का जो आंसर है, लाइक मैं पुट करती हूँ लॉग ऑफ जीरो पॉइंट टू, इसका जो आंसर होगा लॉग ऑफ जीरो पॉइंट टू का वो हमेशा लेस देन होगा जीरो पॉइंट टू से, ठीक है। आप ये चीज़ चेक कर सकते हैं, आप कोई भी पॉइंट पुट करके चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो लॉग ऑफ एक्स क्या क्या होता है, लेस देन एक्स होता है। अब इसी के according log of x plus one भी लेस देन होगा एक्स प्लस वन से। जैसे कि यहाँ पर आप इस तरह से करें कि आपने जीरो पॉइंट वन पुट करना है तो zero point one plus one आप इसका लॉग लें तो हमेशा लेस देन होगा zero point one plus one से, ठीक है। यानी कि zero point one, zero point two plus one करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, zero point sorry one point two आ जाएगा, ठीक है। तो यानी कि आपके पास ये जो लॉग है लॉग ऑफ वन पॉइंट टू, इसका जो आंसर है वो लेस देन होगा वन पॉइंट टू से, ठीक है। अब इसी कॉन्सेप्ट को यूज़ करें तो हम इन दोनों को कंबाइन करते हैं, इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, लॉग ऑफ एक्स, यानी कि आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, log of x log of x plus one से मल्टीप्लाई होगा, लेस देन आएगा और एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स प्लस वन से। तो ये जो आपके पास टर्म है, आप देखें ये जो फंक्शन है इसको हम जी ऑफ एक्स फंक्शन बोलेंगे, यहाँ पर इनइक्वालिटी लगाएंगे और ये जो फंक्शन आपके पास है ये वाला, ये आपके पास एफ ऑफ एक्स फंक्शन है जो कि गिवन फंक्शन है, यानी कि log of x log of one plus x, ठीक है, इसको हम एफ ऑफ एक्स फंक्शन बोलेंगे। अगर जब अगर आपके पास जी ऑफ एक्स कन्वर्ज करता है तो एफ ऑफ एक्स भी कन्वर्ज करेगा। अब जी ऑफ एक्स आपके पास क्या है, जी ऑफ एक्स है x into x plus one. आप कोई भी point close interval zero one में कोई भी मतलब पॉइंट पुट करें, ज़ीरो तक ज़ीरो पुट करेंगे तो ज़ीरो आंसर आएगा, यानी कि डिसकंटिन्यूटी नहीं आएगी। और वन पुट करेंगे तब भी डिसकंटिन्यूटी नहीं आएगी। और कोई भी पॉइंट अगर ज़ीरो और वन ये आपके पास क्लोज इंटरवल है, इसके अंदर से भी कोई भी पॉइंट पुट करें तब भी डिसकंटिन्यूटी नहीं आएगी। यानी कि ये आपके पास जो इंटेग्रल है ये कौन सा इंटेग्रल है, प्रॉपर इंटेग्रल है, इम्प्रॉपर इंटेग्रल नहीं है। इम्प्रॉपर इंटेग्रल में डिसकंटिन्यूटी आती है, ठीक है, और प्रॉपर इंटेग्रल में कोई डिसकंटिन्यूटी नहीं आती। आप देखें यहाँ पे पास जो इंटेग्रल है ये प्रॉपर इंटेग्रल है, इंटरवल आपके पास इंटेग्रल क्या है zero one, integral zero one x into x plus one d x, ये आपके पास क्या है प्रॉपर इंटेग्रल है। और ये आपके पास क्या है, अगर ये प्रॉपर इंटेग्रल है तो ये कन्वर्ज करेगा। अगर ये कन्वर्ज करता है यानी कि जी ऑफ एक्स जो बड़े वाला फंक्शन है अगर ये कन्वर्ज करता है तो छोटे वाला फंक्शन भी डेफिनेटली कन्वर्ज करेगा, ठीक है। अगर बड़े वाला इंटेग्रल जो है integral of the function converge करता है तो छोटा वाला भी integral of the function converge करेगा, यानी कि integral zero to one log of x log of one plus x d x ये भी कन्वर्ज करेगा, ठीक है। और यही चीज़ हमने डिस्कस करनी थी, हमने बेसिकली इसकी कन्वर्जन चेक करनी थी। और ये आपके पास जो फंक्शन है और ये जो इंटेग्रल है ये आपके पास कन्वर्ज कर रहा है। I hope students कि आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। कोई भी चीज़ समझ नहीं आती तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। उसके अलावा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।